प्यारे तुलबा, आज हम उर्दू पढ़ेंगे जमात शशुम। जमात शशुम में हम आज पांचवा सबक पढ़ेंगे। पांचवा सबक है सुख दुख का फ़र्क। पांचवा सबक में जिसके लिखने वाले मुसन्निफ़ है मोहम्मद क़ासिम सिद्दीक़ी। कौन है मुसन्निफ़? मोहम्मद क़ासिम सिद्दीक़ी। और पांचवा सबक क्या है? सुख दुख का फ़र्क। बच्चों, इस तस्वीर को गौर से देखना है आप लोग। पहली तस्वीर और दूसरी तस्वीर। पहली तस्वीर में क्या कर रहे चंद तो बच्चे क्या कर रहे हैं यहाँ पे? पौधों को लगा रहे, पौधों को लगा रहे। जब पौधों को क्या कर रहे हैं यहाँ पे लगाने के बाद किस तरह उगते इसको रोज़ाना इसकी परवरिश करना। इसी तरह दूसरी तस्वीर में क्या हुआ, एक गमगीन बैठा हुआ शख्स गम में बैठा और दूसरा शख्स खड़ा हुआ है। कि इसी तरह यह तस्वीर में देख के आप लोगों को क्या समझ में आना, सोचिए और बोलिए। इस तस्वीर को देख के सोचना है और अच्छी तरह बोलना है। हालात है। पहला सवाल, ऊपर की तस्वीरों में क्या दिखाई दे रहा आप लोगों को? ऊपर की तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा कि चंद बच्चे क्या कर रहे, छोटे पौधों को लगा रहे हैं। इसी तरह दूसरी तस्वीर में एक शख्स गमगीन में बैठा हुआ है, दरख्त के नीचे एक शख्स खड़ा हुआ है। बच्चे क्या कर रहे हैं? बच्चे क्या कर रहे हैं यहाँ पे? पौधों को लगा रहे हैं। इसी तरह तीसरा सवाल, आदमी उदास क्यों बैठा होगा? आदमी उदास क्यों बैठा, ये आप लोग बोलना है। चौथा, हम कब उदास हो जाते हैं? हम कब उदास हो जाते हैं, ये भी जवाब बोलना है। ये ओरली है। पांचवा, हमें खुशी कब हासिल होती है? हमें खुशी कब हासिल होती है? दो सवालात के जवाब बोलिए और तीसरा और चौथा पांचवा आप लोग बताना है। बच्चों, इस सबक में आप लोगों को यहाँ पे क्या बताना चाह रहे, देखो मरकज़ी ख्याल है इस सबक का कि जो इंसान जिस तरह ज़िंदगी गुजारता है, यानी ऐसा इंसान जिसको ज़िंदगी किस तरह गुजारना है, जो इंसान कौन सी कैसी ज़िंदगी गुजारने के आदी हो जाता ना, उसी तरह ज़िंदगी गुजारता है। सबक का मकसद कि वो इसी के आदी हो जाते हैं, यानी इंसान को अपने आप में कैसी ज़िंदगी गुजारना चाह रहा, वो उसी के आदी हो जाता है। मुसीबतें जिन पर आती है उनको सह लेते हैं, जिन पर मुसीबतें आती है वो सह लेते हैं, और फिर मुसीबतें उन्हीं उन्हें परेशान नहीं करती। आराम पसंद लोगों के लिए मुसीबत का सहना मुश्किल हो जाता, यानी मुसीबत इन लोगों को आती जो सहने के काबिल रहते उनको ही मुसीबत आती, और आराम पसंद लोगों को क्यों मुसीबत नहीं आती? क्योंकि उस उन मुसीबतों को नहीं सह सकते, इसलिए जो मुसीबत सह सकते उन्हीं को मुसीबत आती है। इस सबक का मकसद ये है। एक छोटी सी कहानी की शक्ल में है सबक। हाँ, पुराने ज़माने में एक मशहूर राजा हुकूमत करता था, यानी पुराने ज़माने में एक मशहूर राजा था, वो हुकूमत करता था। इसका एक वज़ीर था, वो वो मशहूर बादशाह के पास पास एक वज़ीर था। वो वज़ीर बहुत अक्लमंद होशियार था। पुराने ज़माने में एक मशहूर राजा था। उन्हें हुकूमत संभालता था और वो राजा के पास एक वज़ीर था। वो वज़ीर क्या था? बहुत ही होशियार और अक्लमंद था। और राजा इससे बहुत खुश था। राजा क्या इससे बहुत खुश होता था और कई बार इसकी अक्लमंदी को आजमा चुका था। राजा क्या मेरे पास एक वज़ीर बहुत ही अक्लमंद है बल्कि बहुत ही खुश होता था और इसी तरह इसकी अक्लमंदी को आजमाना चाहता था राजा। यहाँ पे तस्वीर में देखो, एक राजा और एक वज़ीर और एक शख्स है यहाँ पे तस्वीर को भी देखो। उसके बाद क्या हुआ? एक मर्तबा बरसात के ज़माने में बारिश के बाद मौसम खिलने पर राजा का जी चाहा कि वो सैर करने सैर करने जाए। तो एक मर्तबा बरसात का मौसम था। बारिश बारिश फुल होने के बाद क्या हुआ? बारिश ख़त्म हो गई, रुक गई। तो जब राजा का जी चाह रहा था कि वो सैर करने जाए, राजा का दिल क्या बोल रहा था, मैं सैर करने जाता हूँ, बारिश लग, बारिश ज़ोर से आके क्या होगा, एकदम थम गई, मैं सैर करने जाऊँ बोल के राजा सोच रहे थे। इसने अपने वज़ीर को साथ ले लिया। क्या करे, राजा अपने वज़ीर को घूमने के लिए वज़ीर को साथ ले गए और जंगल की सैर पर निकल पड़ा। तो राजा कहाँ गए घूमने के लिए? जंगल की तरफ़ निकल पड़े। हर तरफ़ हरियाली हरियाली थी। हर तरफ़ क्या था? हरियाली ही हरियाली थी, हरा भरा था। पूरा बारिश होने की वजह से हर तरफ़ जंगल में हरा भरा मंजर नज़र आ रहा था। बारिश की वजह से चारों तरफ़ पानी इकट्ठा हो गया। बारिश ज़्यादा होने की वजह से बारिश का पानी इकट्ठा चारों तरफ़ हो गया। कहाँ, एक कौन से चारों तरफ़? जंगल के चारों तरफ़ पानी इकट्ठा हो गया। घूमते घूमते दोनों एक बड़े और नीचे टीले पर पहुँचे। वहाँ इन्होंने देखा, क्या करे? घूमते घूमते एक ऊंचाई पर पहुँचे। ऊंचाई पर एक पत्थर रहता, वहाँ पे पहुँचे। कौन? राजा और वज़ीर। इन्होंने देखा कि एक चरवा पत्थरों पर पड़ा हुआ है। तो वज़ीर और राजा देखे कि पत्थरों पर क्या एक चरवाहा यानी जानवरों को चराने वाला पत्थर पर पड़ा हुआ था। पानी इसके सर को छू छू कर बह रहा था। पानी क्या हुआ? वो जो चरवाहा सो गया था ना, उसके सर को छू रहा था। राजा ने वज़ीर से कहा, राजा वज़ीर से क्या कह रहे हैं? ऐसा मालूम होता है कि जवान मर गया। राजा क्या बोले वज़ीर से, ये शख्स तो मर गया। क्या बोल के अपने वज़ीर से पूछे, कौन राजा? इसी तरह हम इस सबक की कहानी को पहला हिस्सा, सबक का पहला हिस्सा मुकम्मल हुआ। अब इंशाअल्लाह दूसरा हिस्सा शुरू करेंगे।